नमस्कार, सुस्वागतम, वेलकम, अभिनंदन। मैं हूँ डॉक्टर वाई राखी। कैसे हैं आप लोग? आप लोगों का स्वागत अभिनंदन करती हूँ। माता रानी करे आपके घर खूब भंडारे भरें, आप खुश रहें, स्वस्थ रहें और आपके जीवन में कभी किसी चीज़ की कमी ना हो। हाँ जी, क्या हाल चाल है आपका? बढ़िया। सब ज़िंदगी में कैसा चल रहा है? आपकी ज़िंदगी में सब कुछ अच्छा चले, इसके लिए सोच का पॉजिटिव होना बहुत ज़रूरी है। अगर आप मेरे दूसरे चैनल पर जाकर डॉक्टर वाई राखी पर मेरी अच्छी अच्छी वीडियोस नहीं देख रहे, जहाँ हम तमाम तरह की बातें कर रहे हैं, जहाँ हम में से आपने, आप में से बहुत सारे लोगों ने वॉइस मैसेजेस भी भेजे, उनके हमने कल दो वीडियोस डाली, उन दोनों वीडियोस को ज़रूर देखिए। हो सकता है कि आप में से किसी का वॉइस मैसेज हो। आज एक मज़ेदार कहानी, क्योंकि हम ज़िंदगी में ना वही देखते हैं जो हम देखना चाहते हैं, पर कई बार हम गलत होते हैं। और मेरा मानना तो यह है कि अगर हम दूसरे की नज़र से उसके दर्द को नहीं पहचानते तो हम कई बार नहीं, बहुत बार हमेशा भी गलत हो सकते हैं। बहुत समय पहले की बात है, एक बुज़ुर्ग दंपत्ति, बहुत बुज़ुर्ग भी नहीं थे, एवरेज थे, वो अपने बेटे को लेकर, जो करीबन नौ या दस साल का था, और ट्रेन के अंदर बैठे। जैसे ही वो ट्रेन के अंदर बैठे तो बच्चा खिड़की की तरफ बैठने की ज़िद करने लग गया। माँ ने खिड़की की तरफ बच्चे को बैठा दिया। ट्रेन चलनी शुरू हुई। सामने ही एक और दाम्पत्य बैठा हुआ था जो काफ़ी यंग था, और वो बच्चे को चहचहाते हुए खुशी से बाहर देखते हुए देख रहे थे और एक दूसरे को देखकर खुश हो रहे थे, क्योंकि उनका विवाह भी अभी हुआ था। अभी आप समझ सकते हैं, जब नई नई शादी हो और हम बच्चे को देखें तो कई तरह के भाव आते हैं कि कल हमारा भी बच्चा होगा, वो भी खिड़की पर बैठने के लिए बोलेगा। किसी को बच्चे पसंद होते हैं, किसी को नहीं होते। जब ट्रेन चलने लगी तो बच्चा ज़ोर ज़ोर से चिल्लाने लगा, अम्मा अम्मा पेड़ देखो कितनी तेज़ी से पीछे भागे जा रहे हैं, पेड़ देखो कितनी तेज़ी से पीछे भागे जा रहे हैं। दाम्पत्य जो सामने बैठा था उसे देखकर गुस्सा आया, लेकिन उसके माता पिता ने कुछ नहीं बोला, वो सिर्फ मुस्कुरा दिए। ट्रेन चलने लगी। थोड़ी घंटा डेढ़ घंटे बाद बच्चा आसमान की तरफ देखकर बोलने लग गया कि अरे वाह, कितना मज़ा आ रहा है, देखो ना बादल भागे जा रहे हैं, बादल भागे जा रहे हैं। अब की बार दाम्पत्य जो सामने बैठा था उसे गुस्सा है, उसमें से उनकी पत्नी बोली, क्योंकि औरतों को ज़रा ज़्यादा क्यूरियोसिटी रहती है कुछ चीज़ों को बोलने की और समझने की, कि आपका बच्चा हमें ना पागल लगता है और पेड़ भाग रहे हैं, बादल भाग रहे हैं, आप इसका इलाज क्यों नहीं कराते, इसे डॉक्टर के पास लेकर जाइए, इसकी मानसिक हालत ठीक नहीं है, क्योंकि ये इतना छोटा भी नहीं है कि पेड़ भाग रहे हैं कि बादल भाग रहे हैं, ऐसा समझ में ना आए। पिता, जो बच्चे के पिता थे, वो मुस्कुराए और कुछ नहीं बोले, सिर्फ इतना बोले कि आप बिल्कुल सही कह रही हैं, मैं इसे अभी डॉक्टर के पास से ही लेकर आ रहा हूँ, लेकिन ये पागल नहीं है, ये जन्मजात से अंधा है, इसने कभी दुनिया को देखा नहीं है, आज इसकी आंखों का ऑपरेशन होने के बाद छुट्टी हुई है और उसके बाद ये ज़िंदगी में पहली बार ट्रेन में बैठा है, इसलिए इसे आधी जानकारी है, इसने दुनिया को कभी देखा नहीं क्योंकि ये जन्म से ही अंधा था, तो इसे समझ में नहीं आ रहा कि ट्रेन आगे जा रही है कि पेड़ आगे जा रहे हैं, कि बादल रुके हुए हैं, कि ट्रेन आगे भाग रही है। तो इसलिए इसकी अगर कोई भी बात आपको बुरी लगी हो तो मैं क्षमा चाहती हूँ। अब दाम्पत्य को शर्म आई और वो चुप हो गए। कई बार हम भी फटाफट से फैसले लेने के बाद अपने आप ही जजमेंट कर लेते हैं, कई लोगों को हाँक लेते हैं। कोई गाड़ी तेज स्पीड से चला रहा हो तो हम उसको गालियां देना शुरू कर देते हैं और बोलते हैं पता नहीं इसके पीछे पुलिस पड़ी है, हम नहीं समझ सकते शायद उसके घर एक्सीडेंट हुआ हो, आग लगी हो, पता नहीं क्या रीज़न है कि वो भाग रहा है।
बिना सोचे समझे किसी को भी कुछ बोल देने से हमें शर्मिंदा होना पड़े तो बोलने से पहले सोचा जा सकता है, प्यार से भी पूछा जा सकता था, नहीं नहीं बेटे आ, ये पेड़ नहीं भाग रहे हैं, गाड़ी तेज़ी से चल रही है, ये भी तो समझाया जा सकता था। आप जब मुंह खोलते हैं तो आपकी वाणी बताती है कि आप लाख के हैं, क्योंकि बंद मुट्ठी लाख की, खुल जाए तो खाक की, या फिर आपको कुछ नहीं आता। अच्छी वाणी, मीठी वाणी बोलिए, पता नहीं किसको क्या परेशानी है और कोई क्यों इस वजह से ये सब कह रहा है। I hope you understand. उम्मीद करती हूँ आपको मेरी आज की कहानी ज़रूर पसंद आई होगी। कमेंट्स में जय माता दी ज़रूर लिखिएगा। और कई बार तो जो दिखता है वो होता नहीं और जो होता है वो दिखता नहीं, और हम जन्म से क्या, कई बार सब कुछ जानकर भी हम अंधे बने रहते हैं, और कई बार अंधे बने रहना बड़ा अच्छा होता है क्योंकि कुछ दर्दों से हम बचे रहते हैं। फिलहाल दीजिए इजाज़त, जय माता दी।